हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल vidhikari में। दोस्तों, इस वीडियो में हम हिंदू विवाह अधिनियम से संबंधित प्रश्नों को देखेंगे, हल करेंगे और यह जो प्रश्न है वो MCQS के रूप में होंगे। और, और यह जो वीडियो है यह बिहार और उत्तराखंड की जो परीक्षाएं हैं न्यायिक सेवा की PCSJ की, उसके लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण है। इसके अलावा भी जहां Hindu Law से संबंधित MCQS के रूप में प्रश्न पूछे जाते हैं तो उसके संदर्भ में भी यह काफ़ी कारगर वीडियो होगा। और यह हिंदू विवाह अधिनियम का जो दूसरा पार्ट है, इसके अंतर्गत हमने एक पार्ट जो है हमारे चैनल पर इसका जो वीडियो है उपलब्ध है, उसमें हमने 40 प्रश्नों को सॉल्व किया है और इसमें आगे के प्रश्नों को हल करेंगे और कोशिश करेंगे कि सभी जो प्रश्न हैं उनकी प्रॉपर व्याख्या के साथ और संबंधित जो प्रावधान हैं उनको कोरिलेट करते हुए उनके सेक्शन के साथ वो आपके समक्ष उसको रखें, ताकि आपको जो है यह एक कंप्लीट वीडियो साबित हो और इसमें पूरा जो एक्ट है वो कवर हो जाए। तो अगर आप पहला खंड नहीं देखे हैं तो उसको जाके हमारे चैनल vidhikari पर ज़रूर देखिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। और यह जो दूसरा वीडियो है तो इसमें हम जो है हिंदू विवाह अधिनियम से संबंधित जो MCQs हैं उनको सॉल्व करेंगे। और आइए देखते हैं कि किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं या पूछे गए हैं। तो पहला है, विवाह विच्छेद से संबंधित उपबंध यह किस धारा के अंतर्गत दिए गए हैं। तो विवाह विच्छेद अर्थात तलाक से संबंधित जो उपबंध है वह हिंदू विवाह अधिनियम की धारा 13 के अंतर्गत दिए गए हैं। और धारा 13 में जो है जो तलाक है वो हिंदू विवाह अधिनियम के अंतर्गत वह किस आधार पर दिया जा सकता है, तो ये ग्राउंड जो है ये धारा 13 के अंतर्गत बताया गया है। नेक्स्ट है, हिंदू विवाह अधिनियम की धारा 13 के अंतर्गत पत्नी को विवाह विच्छेद की डिक्री प्राप्त करने के लिए कुल कितने अतिरिक्त आधार दिए गए हैं। तो धारा 13 के उपधारा 2 के अगर देखेंगे तो इसमें जो है पत्नी को तलाक के कुल 4 आधार दिए गए हैं। इसके अलावा 13 के खंड 1 के अंतर्गत जो आधार बताए गए हैं तलाक के, वह पति और पत्नी दोनों को प्राप्त होते हैं, लेकिन 13 के खंड 2 के अंतर्गत पत्नी को 4 अतिरिक्त आधार दिए गए हैं और उसके तहत वह जो है तलाक के लिए याचिका दायर कर सकती है। तो इसमें जो पहला आधार है, अगर पति जो है उपपत्नी अर्थात रखैल रखता है तो इसके आधार पर जो पत्नी है वह तलाक के लिए याचिका दायर कर सकती है। और दूसरा है, यदि जो पति है वह बलात्कार का दोषी है, गुदा मैथुन का दोषी है या पशुगमन का दोषी है, तो इस आधार पर भी पत्नी जो है वह तलाक के लिए याचिका दायर कर सकती है। तीसरा जो ग्राउंड है उसके अंतर्गत यह है कि अगर जहां पति के विरुद्ध भरण पोषण की डिक्री पारित की गई है और ऐसी जो डिक्री पारित की है एक वर्ष या उससे अधिक समय बीत गया है, लेकिन दोनों के बीच में सहवास का पुनर् फिर से प्रारंभ नहीं हुआ है, तो ऐसी स्थिति में भी इस आधार पर जो पत्नी है वह तलाक के लिए आधार जो है याचिका दायर कर सकती है। और इसके अलावा जो चौथा विकल्प है, चौथा विकल्प के अंतर्गत जो है यह है वयस्कता का विकल्प।
अर्थात अगर पंद्रह वर्ष की उम्र से पहले जो वर वधू की विवाह हो जाता है और अगर वो वयस्क होने पर उस विवाह को स्वीकार नहीं करते हैं, अर्थात अठारह वर्ष की आयु पूरी करने पर अगर वह उस जो पक्षकार हैं, उस वह महिला है, वह उस विवाह को स्वीकार नहीं करती है, तो इस आधार पर भी वह जो विवाह है उसको अकृत और शून्य घोषित करा सकती है। तो इस प्रकार से यह जो है चार आधार धारा तेरह के खंड दो के अंतर्गत पत्नी को दिए गए हैं। नेक्स्ट है, न्यायिक पृथक्करण का प्रभाव क्या होगा? तो न्यायिक पृथक्करण अर्थात जुडिशियल सेपरेशन जो है इसका प्रभाव क्या होगा? तो इसका प्रभाव यह होता है कि अगर इसकी डिक्री पारित कर दी गई तो पति पत्नी जो है वह अलग रहने के लिए स्वतंत्र हो जाते हैं, अर्थात पति पत्नी एक साथ रहने के लिए वह बाध्य नहीं है, वह अलग रहने के लिए स्वतंत्र हो जाते हैं। दूसरा है कि पक्षकारों को आपस में सहवास करने का जो अधिकार है वह समाप्त हो जाता है। और तीसरी बात है कि निर्वाह धन जिसे भरण पोषण कहते हैं उसे प्राप्त करने का अधिकार प्राप्त हो जाता है। तो इस प्रकार से ये जो सभी प्रभाव जो है यह भरण न्यायिक पृथक्करण की डिक्री पारित होने के होते हैं और और न्यायिक पृथक्करण की डिक्री जो है धारा दस के तहत पारित की जाती है। नेक्स्ट है, यदि न्यायिक पृथक्करण की डिक्री पारित होने के एक वर्ष तक सहवास नहीं होता है तो आधार उत्पन्न हो जाएगा। तो अगर न्यायिक पृथक्करण की डिक्री पारित होती है और एक वर्ष बीत गया ऐसी डिक्री के, लेकिन सहवास का पुनर्आरंभ नहीं होता है, तो ऐसी स्थिति में इस आधार पर तलाक के लिए जो है दावा किया जा सकता है। और तलाक का और न्यायिक पृथक्करण का जो ग्राउंड है या जो आधार है वह एक ही है, अर्थात एक ही आधारों पर जो धारा तेरह के अंतर्गत आधार बताए गए हैं उन्हीं आधारों पर न्यायिक पृथक्करण की डिक्री पारित की जाती है और उन्हीं आधारों पर तलाक की भी डिक्री पारित की जाती है। नेक्स्ट है, दो हिजड़ों के बीच किया गया विवाह किस प्रकार का होता है? तो अगर दोनों व्यक्ति हिजड़े हैं तो अगर ऐसी स्थिति में जो विवाह होगा वह शून्य होगा, लेकिन एक पक्षकार हिजड़ा है और दूसरा पक्षकार एक सामान्य स्त्री या पुरुष है तो ऐसी स्थिति में जो विवाह होगा वह शून्यकरण ही होगा, क्योंकि हिंदू विधि में जो विवाह है, विवाह के लिए एक व्यक्ति का पुरुष और दूसरे का स्त्री होना आवश्यक है। तो इस प्रकार से इसके तहत जो है यह विवाह अगर दो हिजड़ों के बीच में होता है तो उसे शून्य घोषित किया जाएगा। नेक्स्ट है, अधिनियम की धारा तेरह के अंतर्गत तलाक के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एक वैध आधार नहीं है? तो तलाक का जो आधार है वो धारा तेरह के अंतर्गत बताया गया है। इसके अंतर्गत क्रूरता जो है यह तलाक का आधार है। दूसरा है कि दूसरा पक्षकार किसी धार्मिक आश्रम में प्रवेश करने के लिए संसार का परित्याग कर चुका है, जिसे सिविल डेथ कहा जाता है, तो यह भी जो है एक तलाक का ग्राउंड है। और अभित्याग अगर दो वर्ष तक का किया जाता है तो यह भी तलाक का एक ग्राउंड है। लेकिन यह जो चौथा खंड है कि दूसरे पक्षकार के बारे में पाँच वर्ष में उन लोगों के द्वारा नहीं सुना गया जिन्हें यदि वह जीवित होता तो संभवतः सुना होता, तो यह जो है यह कोई आधार नहीं है। यहाँ पाँच वर्ष तक का लापता नहीं है, बल्कि अगर वह सात वर्ष तक लगातार लापता है तो ऐसी स्थिति में जो है यह एक तलाक का एक ग्राउंड होगा। लेकिन पाँच वर्ष तक जो अगर लापता है तो उसे जो है तलाक इस आधार पर नहीं मांगा जा सकता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो पहला है, पारस्परिक सहमति से विवाह विच्छेद का उपबंध हिंदू विवाह अधिनियम में आरंभ से से था। तो यह जो विकल्प है यह गलत है, क्योंकि यह आरंभ से नहीं था, बल्कि इसे उन्नीस सौ छिहत्तर में जो है हिंदू विवाह अधिनियम के अंतर्गत धारा तेरह बी जोड़ करके इसमें जोड़ा गया है। तो दूसरा है, पारस्परिक सहमति से विवाह विच्छेद हिंदू विवाह संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा पुनः स्थापित किया गया है। तो यही जो विकल्प है यही सही है और उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा इसे इस प्रावधान को शामिल किया गया है और इसके लिए धारा तेरह के अंतर्गत एक अतिरिक्त धारा तेरह बी जोड़ी गई है। नेक्स्ट, कौन मामला इसमें अभित्यजन से संबंधित है? तो यहाँ पर अभित्यजन से संबंधित जो केस है वह है लक्ष्मण बनाम मीना का जो केस है, यह अभित्यजन अर्थात अभित्याग के आधार पर तलाक से संबंधित है। और इसके अलावा विपिन चंद्र बनाम अगर प्रभावती होता तो यह भी केस विपिन चंद्र बनाम प्रभावती का केस जो है यह अभित्याग से संबंधित है, लेकिन विपिन चंद्र बनाम वसंता पूछा है तो यह अधित्याग से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा जो केस है वह क्रूरता से संबंधित है? तो यहाँ पे पूछा है क्रूरता से संबंधित केस, तो पहला है आलोक डे बनाम मृणाल कांति डे, तो यह क्रूरता से संबंधित है और यह जो है उन्नीस सौ तिहत्तर का केस है। दूसरा है पी एल सान्याल बनाम सरला रानी, तो यह भी जो है क्रूरता से संबंधित है और यह जो केस है वो उन्नीस सौ इक्यावन का है। और दास्तान बनाम दास्तान का जो केस है यह भी क्रूरता से संबंधित है और यह केस उन्नीस सौ पचहत्तर का है। तो इस प्रकार से उपयुक्त जो तीनों केस हैं ये क्रूरता से संबंधित हैं। नेक्स्ट है आणविक अभित्याग से संबंधित कौन सा केस है इसमें? तो आणविक अभित्याग से संबंधित जो केस है वह ज्योति चंद्र बनाम मीना का केस है। इसके अलावा दास्तान बनाम दास्तान का केस जो है यह क्रूरता से संबंधित है, अर्थात क्रूरता के आधार पर तलाक। और पी एल सान्याल बनाम सरला रानी, तो यह भी क्रूरता से संबंधित है। और महेंद्र बनाम सुशीला का जो केस है यह विवाह से पूर्व अगर स्त्री गर्भवती है तो इस आधार पर जो विवाह होगा उसे शून्यकरणी घोषित कराया जा सकता है। तो महेंद्र बनाम सुशीला का केस में यही निर्णय दिया गया था। नेक्स्ट है, हिंदू विवाह अधिनियम की धारा तेरह बी किससे संबंधित है? तो धारा तेरह बी जो है यह पारस्परिक सहमति से विवाह विच्छेद से संबंधित है, अर्थात इसका पहला विकल्प सही है। और विवाह विच्छेद के बारे में प्रावधान धारा तेरह के अंतर्गत दिया गया है और न्यायिक पृथक्करण अर्थात जुडिशियल सेपरेशन के बारे में प्रावधान धारा दस के अंतर्गत दिया गया है और शून्य विवाह के बारे में प्रावधान जो है यह धारा ग्यारह के अंतर्गत दिया गया है।
नेक्स्ट है, कोई भी गुलाब कांटों के बिना नहीं है, परंतु अपने हाथ में जो है यदि उसमें कांटे ही हैं और गुलाब नहीं है तो उसे फेंकना ही उचित है। तो इस कथन का संबंध किस प्रावधान से है? तो इस कथन का संबंध जो है यह तलाक से है, अर्थात जब ऐसी स्थिति पैदा हो जाती है कि साथ में रहना जो है कष्टकारी हो गया है या साथ में रहना संभव नहीं है, तो ऐसी स्थिति में उस विवाह को समाप्त करना ही उचित है। तो यही जो है तलाक से संबंधित यह जो कथन है उसका संबंध है। नेक्स्ट है नेक्स्ट है सामान्यतया विवाह विच्छेद की कोई अर्जी विवाह संपन्न होने के कितने दिन के भीतर नहीं लाई जा सकती है? तो इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा चौदह के अंतर्गत दिया गया है। धारा चौदह के अंतर्गत यह बताया गया है कि तलाक के लिए कोई भी आवेदन जो है विवाह के एक वर्ष बीतने से पहले, अर्थात एक वर्ष से पहले जो है तलाक के लिए कोई आवेदन या अर्जी नहीं लाई जा सकती है। लेकिन इसमें जो परंतु भी बताया गया है कि जबकि मामला जो है याचिकादाता के द्वारा असाधारण कष्ट भोगे जाने की संभावना है या जो प्रतिवादी है उसके द्वारा असाधारण दुराचारिता किया जा रहा है, तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर एक साल के भीतर भी तलाक के लिए याचिका दायर की जा सकती है। तो इस प्रकार से इस जो प्रश्न का उत्तर जो है एक वर्ष है कि एक वर्ष के भीतर जो है कोई भी तलाक के लिए याचिका नहीं लाई जा सकती है। नेक्स्ट है, हिंदू विवाह अधिनियम के अंतर्गत पारस्परिक सहमति से विवाह विच्छेद के लिए याचिका लाई जा सकती है। तो ऐसी जो याचिका है वह लाई जा सकती है एक वर्ष के बाद। तो पारस्परिक सहमति से हमने देखा कि विवाह विच्छेद के बारे में जो प्रावधान है वह धारा तेरह बी के अंतर्गत दिया गया है। और तेरह बी के अनुसार कि जबकि दोनों पक्षकार जो है आपस में सहमति बनाकर जिला न्यायालय में विवाह को खंडित करने के लिए आवेदन करते हैं, तो ऐसे जो आवेदन है या ऐसी जो याचिका है कि वह एक वर्ष या उससे अधिक समय से अगर वो अलग रहते हैं तभी उसे ला सकते हैं। नेक्स्ट है, पारस्परिक सहमति से विवाह विच्छेद की याचिका में पक्षकारों के बीच पारस्परिक सहमति डिक्री पारित करने के समय तक होनी चाहिए। अर्थात जब तक डिक्री पारित नहीं कर दी गई है तब तक दोनों पक्षकार इस बात पर सहमत हों कि हमको तलाक लेना ही है, अर्थात हमारे जो विवाह है उसका विच्छेद किया जाना है। और पक्षकारों को इसके लिए छः महीने से अठारह महीने की अवधि प्राप्त है। अर्थात इस अवधि के दौरान अगर कभी भी वह अपनी सहमति को वापस ले लेते हैं, अर्थात वह मना कर देते हैं कि हमको तलाक नहीं लेना है, हमको विवाह विच्छेद नहीं करना है, तो तब भी जो है उस मामले को खंडित कर दिया जाएगा। तो यही जो है यह कहा गया कि अशोक हुर्रा बनाम रूपा विपिन जावरी के केस में, और इसमें यह कहा गया कि पारस्परिक सहमति से विवाह विच्छेद की याचिका में पक्षकारों के बीच जो सहमति है उसे डिक्री पारित करने के समय तक होनी चाहिए, अर्थात डिक्री पारित करने के समय तक वो इस बात के के लेके श्योर हों कि उनको जो है तलाक लेना ही है। तो यह निर्णय जो है अशोक हुर्रा बनाम रूपा विपिन जावरी के केस में उन्नीस सौ सत्तानवे में सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा दिया गया था। धारा पंद्रह के अंतर्गत तलाकशुदा व्यक्ति पुनः विवाह नहीं कर सकेंगे यदि विवाह जो है वह तलाक की आज्ञप्ति के द्वारा भंग कर दिया गया है, और जब ऐसा जो विवाह है उसे भंग कर दिया गया है न्यायालय की डिक्री के द्वारा, लेकिन जो उसकी अपील है उसको पेश की गई है, लेकिन वह जो अपील है उसका निपटारा नहीं हुआ है, अर्थात अगर वह अपील लंबित है तो ऐसी लंबिता अवस्था में जो है वह जो पक्षकार हैं उसे पुनः विवाह नहीं कर सकते हैं। और अगर ऐसा विवाह करते हैं तो वह विवाह क्या होगा, शून्य होगा, क्योंकि जब तक जो है पूरी तरह से विवाह विच्छेद की जब डिक्री पारित कर दी जाती है उसके बाद जो है उसका अपील अगर किया जाता है या अपील करने का टाइम बीत जाता है या अपील खारिज कर दी जाती है तो उसी स्थिति में जो है उसे पुनः विवाह कर सकते हैं। लेकिन जब तक अपील लंबित है तब तक वो पुनः विवाह नहीं कर सकते, क्योंकि तब तक यह माना जाता है कि अभी वो उनका जो पुराना विवाह है वह चल रहा है, वह चालू है। तो इस प्रकार से एक प्रश्न यह भी पूछा जाता है कि जब धारा पंद्रह के अंतर्गत तलाक प्राप्त व्यक्ति हैं वह धारा पंद्रह के प्रावधानों के विपरीत अगर पुनः विवाह करते हैं तो ऐसा जो विवाह हो वह शून्य होता है। और धारा पंद्रह के अंतर्गत क्या प्रावधान किया गया है कि कब जो है तलाक प्राप्त व्यक्ति पुनः विवाह कर सकेंगे। नेक्स्ट, धारा पंद्रह के उपबंधों का उल्लंघन करके अगर कोई विवाह किया जाता है तो यह विवाह क्या होगा, यह जो है शून्य होता है। और ऐसा जो एक निर्णय है सुरेश खुल्लर बनाम विजय खुल्लर, तो इस केस में दिल्ली उच्च न्यायालय ने यह निर्धारित किया कि अपील लंबित रहने के दौरान अगर कोई व्यक्ति दूसरा विवाह करता है तो ऐसा जो दूसरा विवाह होगा वह शून्य होगा, क्योंकि अब जैसे ही अपील स्वीकृत हो जाती है, अगर अपील खारिज हो जाती है तो वह जो दूसरा विवाह है वह मान्य हो जाएगा, लेकिन अगर अपील स्वीकार कर ली जाती है तो ऐसा जो पुराना जो विवाह है वह अस्तित्व में माना जाएगा और ऐसी स्थिति में जो दूसरा विवाह है वह नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट है, हिंदू विवाह अधिनियम की धारा सोलह बच्चों की धर्मजता से संबंधित है। तो धारा सोलह के अंतर्गत जो है यह प्रावधान है कि शून्य और शून्यकरणी विवाह से जो उत्पन्न संतान है वो दोनों क्या होंगे, धर्मज हैं। तो इस प्रकार से यह धर्मजता शून्य और शून्यकरणी विवाह, ये दोनों विवाहों के जो बच्चे हैं उनकी धर्मजता से संबंधित है धारा सोलह।
नेक्स्ट है, यदि कोई हिंदू हिंदू विवाह अधिनियम की धारा पाँच के उपखंड तीन के उल्लंघन में अपना विवाह संपन्न करवाता है तो वह दंडित किया जाएगा। तो धारा पाँच के उपखंड तीन के अंतर्गत अगर देखेंगे तो उसमें क्या दिया गया है कि अगर कोई विवाह है ऐसी परिस्थिति में किया जाता है कि वह जो वर है वह इक्कीस वर्ष से कम आयु का है और वधू जो है अठारह वर्ष से कम आयु की है, तो ऐसा जो विवाह है वह तो वैध होगा, लेकिन वह दंडनीय होगा। तो दंड के बारे में जो प्रावधान है वो धारा 18 के खंड क के अंतर्गत दिया गया है और ऐसा जो दंड होगा वो दो वर्ष तक का कठोर कारावास या एक लाख रुपए तक का जुर्माना या दोनों जो दंड है उसको दिया जा सकता है। नेक्स्ट है, यदि कोई हिंदू अपना विवाह हिंदू विवाह अधिनियम की धारा पाँच के खंड चार और खंड पाँच के उल्लंघन में करता है तो वह दंडित किया जाएगा। तो धारा पाँच का जो खंड चार है, तो खंड चार के अंतर्गत जो प्रतिषिद्ध नातेदारी है, प्रतिषिद्ध नातेदारी के अंतर्गत कोई अगर विवाह किया जाता है तो ऐसा जो विवाह है वह शून्य है। और उपधारा पाँच के अंतर्गत जो प्रावधान है उसमें सपिंड नातेदारी के अंतर्गत अगर कोई विवाह किया जाता है तो ऐसा विवाह भी शून्य होगा। और इसके बारे में जो दंड का प्रावधान है वह धारा अठारह के खंड बी के अंतर्गत दिया गया है, अठारह खंड ख के अंतर्गत दिया गया है। और इसमें जो सज़ा होगी वह तीस दिन तक का या एक महीने तक का सादा कारावास या एक हज़ार रुपये तक का जुर्माना या दोनों से उसे दंडित किया जाएगा। नेक्स्ट है, हिंदू विवाह अधिनियम के अधीन हर अर्जी उस जिला न्यायालय में उपस्थित की जाएगी जिसकी साधारण सिविल अधिकारिता की स्थानीय सीमाओं के अंतर्गत विवाह जो है अनुष्ठापित किया गया था। तो ऐसा जो उपबंध है वह किस धारा के अंतर्गत दिया गया है? तो यह उपबंध जो है वह धारा उन्नीस के अंतर्गत दिया गया है। और धारा उन्नीस के अंतर्गत यह प्रावधान है कि वह न्यायालय जिसमें अर्जी उपस्थापित की जाएगी, अर्थात वह कौन सा न्यायालय होगा जिसमें अर्जी दायर की जा सकती है। तो न्यायालय वह होगा जहां पर विवाह का अनुष्ठान हुआ है या जहां विवाह संपन्न हुआ है वहां पर जो है अर्जी दायर की जा सकती है, या जहां पर अर्जी के दाखिल किए जाते समय जहां पर जो प्रत्यर्थी है वह निवास करता है तो ऐसे स्थान पर भी वाद दायर किया जा सकता है, या विवाह के जो पक्षकार हैं वह अंतिम बार एक साथ जिस स्थान पर रहे हैं तो उस स्थान की जो न्यायालय है, अधिकारिता उस स्थान पर रखने वाला न्यायालय, तो वहाँ पर भी जो है वाद दायर किया जा सकता है। तो इस प्रकार से धारा उन्नीस के अंतर्गत वह स्थान बताए गए हैं कि कहाँ पर जो है न्यायालय में, किस न्यायालय में वाद दायर किया जा सकता है। नेक्स्ट है, हिंदू विवाह अधिनियम के अधीन अर्जी की सुनवाई या जो विचारण है वह कितने दिन के भीतर समाप्त किए जाने का प्रयास किया जाएगा। तो इसके बारे में जो प्रावधान है वह जो है धारा इक्कीस बी के अंतर्गत दिया गया है।
और इसके अनुसार अगर इस हिंदू विवाह के अधीन कोई अर्जी दायर की जाती है या कोई वाद दायर किया जाता है तो उसका जो विचारण है वह छः महीने के भीतर उसे समाप्त किए जाने का प्रयास किया जाएगा। इसके संबंध में जो प्रावधान है धारा इक्कीस ख के या इक्कीस बी के उपखंड दो के अंतर्गत दिया गया है। और खंड तीन के अंतर्गत यह बताया गया है कि यार यदि इस अधिनियम के अधीन कोई अपील दाखिल की जाती है तो ऐसी अपील का निपटारा जो है वह प्रतिवादी पर अपील की सूचना की तामील के तीन महीने के भीतर किया जाएगा। तो इस, इस प्रकार से जो विचारण है वह छः महीने के भीतर समाप्त किया जाएगा और जो अपील है अपील को तीन महीने के भीतर जो है निपटारी निपटारा इसका किया जाएगा। नेक्स्ट है, हिंदू विवाह अधिनियम के अधीन अपील की सुनवाई कितने दिन के भीतर समाप्त करने का प्रयास किया जाएगा। तो अभी हमने देखा है कि जो अपील है उसका जो निपटारा है तीन महीने के भीतर किया जाएगा और जो विचारण है विचारण का जो निपटारा है विचारण का निपटारा छः माह के भीतर समाप्त किया जाएगा। नेक्स्ट है, धारा 22 के उपबंधों का उल्लंघन करके वैवाहिक कार्यवाहियों का प्रकाशन किए जाने पर ऐसा जो करने वाला व्यक्ति है वह किस दंड से दंडित किया जाएगा। तो धारा 22 के अंतर्गत जो प्रावधान है, धारा 22 के अंतर्गत यह प्रावधान है कि कार्यवाहियों का बंद कमरे में होना और जो उसका मुद्रण है या उसका प्रकाशन है उसको नहीं किया जाना। तो अगर कोई व्यक्ति इस जो प्रावधान है इसका उल्लंघन करके कार्यवाहियों को मुद्रण करता है या उसको प्रकाशित करता है तो ऐसे व्यक्ति को एक हज़ार रुपये तक के जुर्माने से दंडित किया जाएगा। इसके संबंध में प्रावधान जो है धारा 22 के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, ये सुमेल है, पहले से ही सुमेलित है। तो धारा 22 के अंतर्गत यह प्रावधान है कि कार्यवाहियाँ जो है बंद कमरे में इसका जो आयोजन हो किया जाएगा। और धारा 27 के अंतर्गत संपत्ति के व्ययन के संबंध में प्रावधान किया गया है। धारा 24 के अंतर्गत वादकालीन भरण पोषण के बारे में प्रावधान किया गया है और धारा 25 के अंतर्गत अस्थायी निर्वाह व्यय के बारे में प्रावधान किया गया है। तो इस प्रकार से ये जो सभी हैं वो सभी सुमेलित हैं। नेक्स्ट है, इस अधिनियम की धारा 24 के अधीन वादकालीन भरण पोषण और कार्यवाहियों के व्यय के लिए न्यायालय में उपस्थापित अर्जी का निस्तारण कितने दिन के भीतर किया जाना चाहिए। तो इस प्रकार से अगर कोई अर्जी दायर की जाती है धारा 24 के अधीन कि वादकालीन भरण पोषण भत्ते जो है उसको महिला को या पुरुष को जो भी दायर करता है उसको दिया जाए, तो इस प्रकार की जो अर्जी है उसका निस्तारण पति या पत्नी को नोटिस की तामील किए जाने के 60 दिन के भीतर उसका निस्तारण किया जाएगा। इसके संबंध में प्रावधान जो है धारा 24 के अंतर्गत दिया गया है।
नेक्स्ट है संतति अर्थात जो संतान है या अवयस्क बच्चे हैं उनकी अभिरक्षा से संबंधित उपबंध किस धारा के अंतर्गत दिया गया है? तो इसकी अभिरक्षा से संबंधित जो उपबंध है वो धारा 26 के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है आरंभिक अधिकारिता के प्रयोग में दी गई डिक्री की अपील की परिसीमा काल क्या होगी? तो इसके बारे में जो परिसीमा काल है उसके बारे में प्रावधान धारा 28 के अंतर्गत दिया गया है और इसके अनुसार जो ऐसी परिसीमा काल है वह नब्बे दिन की होगी। नेक्स्ट है आरंभिक अधिकारिता के प्रयोग में दी गई डिक्री की अपील कहाँ होगी? तो आरंभिक अधिकारिता के प्रयोग में अगर कोई डिक्री पारित की जाती है तो उस डिक्री की जो अपील है उस न्यायालय में होगी जिसमें आरंभिक सिविल अधिकारिता के प्रयोग में उस न्यायालय के विनिश्चयों की अपीलें साधारणतया होती हैं। तो इसके संबंध में जो प्रावधान है वो धारा 28 के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है कुटुंब न्यायालय के द्वारा पारित डिक्री या आदेश की अपील कहाँ होगी? तो अपील के बारे में जो प्रावधान है वो धारा 28 के अंतर्गत दिया गया है, लेकिन उसमें यह नहीं बताया गया है कि किस न्यायालय में अपील होगी। तो जैसा कि जो प्रारंभिक जो न्यायालय है वह जो है जिला न्यायालय है, अर्थात जो जिला न्यायालय है उसमें इस अधिनियम के अधीन कोई वाद जो है दायर किया जाता है। तो इस प्रकार से इसकी जो जिला न्यायालय की जो अपील होती है वह साधारणतः उच्च न्यायालय में होती है। तो यहाँ पर ये जो है इसका उत्तर उच्च न्यायालय होगा कि अगर कुटुंब न्यायालय के द्वारा कोई डिक्री या आदेश पारित किया जाता है तो उसकी अपील जो है वह हाई कोर्ट में होगी या उच्च न्यायालय में होगी। नेक्स्ट है निम्नलिखित कथनों में से सत्य कथन बताइए। तो पहला है कि हिंदू विवाह अधिनियम विशेष विवाह अधिनियम के प्रावधानों को प्रभावित नहीं करेगा, तो यह सही है। दूसरा है कि जहां विवाह विच्छेद के संदर्भ में रूढ़ि विद्यमान है वहां ऐसी रूढ़ि के अंतर्गत प्राप्त अधिकार को हिंदू विवाह अधिनियम प्रभावित नहीं करेगा, तो यह भी सही है। और तीसरा है कि अंतरजातीय और अंतरधार्मिक विवाह को अधिनियम जो है मान्यता देता है। तो इस प्रकार से ये जो सारे विकल्प हैं वो सही हैं और इसके बारे में जो प्रावधान है धारा उनतीस के अंतर्गत दिया गया है। और जो धारा उनतीस है उसमें जो है वह व्यावृत्तियाँ बताई गई हैं या सेविंग्स क्लास जो है वह धारा उनतीस के अंतर्गत बताए गए हैं। उसमें यह बताया गया है कि यह जो अधिनियम है इसका प्रभाव किस किन जो विवाह हैं वहाँ पे नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट है फैक्टम बैलेट का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो फैक्टम बैलेट का जो सिद्धांत है वह विवाह से संबंधित है और इसके संदर्भ में जो प्रावधान है यह धारा उनतीस उपधारा दो के अंतर्गत समाहित है।
इसके अनुसार अगर कोई विवाह अन्यथा जो है मान्य है, अर्थात वह अन्यथा मान्य है, तो वह केवल इस इसलिए जो है अमान्य नहीं होगा या इसलिए वह शून्य नहीं होगा कि वह उससे जो है किसी धर्मशास्त्र के नियमों के अनुकूल वह नहीं है। जैसे कि धर्मशास्त्रों में यह बताया गया है कि एक ही गोत्र में विवाह नहीं हो सकता है, जबकि हिंदू विधि के अंतर्गत ऐसा कोई, हिंदू विवाह अधिनियम के अंतर्गत ऐसा कोई प्रावधान नहीं किया गया है। और एक ही जाति या उपजाति के अंतर्गत विवाह को वहाँ मना किया गया है, एक ही गोत्र के अंतर्गत जो धर्मशास्त्रों में विवाह को वर्जित किया गया है। तो यहाँ पर जो है फैक्टम वॉलेट नियम के अनुसार ऐसे जो विवाह हैं उन पर उन पर जो है इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो इस प्रकार से जो फैक्टम वॉलेट सिद्धांत है यह विवाह से संबंधित है। नेक्स्ट है, हिंदू विवाह अधिनियम के पूर्व संपन्न अंतर्जातीय विवाह को वैध विवाह की मान्यता हिंदू विवाह अधिनियम की किस धारा के अंतर्गत दिया गया है? तो इसे धारा उनतीस के अंतर्गत दिया गया है। और धारा उनतीस को जैसे हमने बताया कि यह सेविंग क्लाज है और यह इस अधिनियम से पहले अगर कोई विवाह हुए हैं या अंतर्जातीय विवाह हुए हैं तो उनको मान्यता देने से संबंधित यह प्रावधान धारा उनतीस के अंतर्गत ही निहित है। नेक्स्ट है, अधिनियम की धारा 27 आकर्षित होगी जबकि विवाह में या विवाह के समय भेंट की गई संपत्ति अभिकथित रूप से होती है। तो धारा 27 के तहत जो है यह जो है अगर पति या पत्नी संयुक्त रूप से दोनों की संपत्ति है तो भेंट की गई संपत्ति है तो यहाँ पर धारा 27 लागू होगी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा तलाक का आधार नहीं है? तो तलाक का आधार जो है धारा तेरह के अंतर्गत दिया गया है। तो इसका आधार अभित्याग है, क्रूरता है, व्यभिचार है, लेकिन विवाह का असाध्य विखंडन यह जो है तलाक का आधार नहीं है। नेक्स्ट है, दास्ताने बनाम दास्ताने किस बिंदु पर सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा अग्रनिर्णय है? तो दास्ताने बनाम दास्ताने का जो केस है यह क्रूरता के आधार पर तलाक के, के बिंदु पर एक अग्रनिर्णय है या लीडिंग केस है। नेक्स्ट है, हिंदू विवाह अधिनियम की धारा 30 को कब निरसित किया गया था? तो हिंदू विवाह अधिनियम की धारा 30 का जो निरसन है यह जो है उन्नीस सौ साठ में जो है संशोधन करके इसे निरसित किया गया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से मामलों में हिंदू विधि लागू नहीं होती है? तो हिंदू विधि जो है कैसे व्यक्तियों पर लागू होती है कि कोई ऐसा व्यक्ति जो हिंदू है, जैन, सिख अथवा बौद्ध है, तो यहाँ पर हिंदू लागू होगा हिंदू विधि। दूसरा है कि कोई ऐसा व्यक्ति जिसका जन्म हिंदू माता व पिता से हुआ हो तो उस पर भी हिंदू विधि के प्रावधान लागू हों होंगे। और तीसरा है कि कोई ऐसा व्यक्ति जो कि मुस्लिम, क्रिश्चियन, पारसी या यहूदी न हो तो उस व्यक्ति को भी हिंदू माना जाता है और वहाँ भी हिंदू विधि के जो प्रावधान है वह लागू होंगे। लेकिन जो अनुसूचित जनजाति जो कि अनुच्छेद तीन सौ छाछठ के क्लास 25 के अंतर्गत अगर कोई सदस्य है वह अनुसूचित जनजाति का या अनुसूचित आदम जाति का, तो उसके ऊपर जो है हिंदू विधि या हिंदू विवाह अधिनियम के कोई जो प्रावधान है, उपबंध है, यह लागू नहीं होंगे। और इसके संबंध में जो प्रावधान है यह हिंदू विवाह अधिनियम की धारा दो के उपधारा दो के अंतर्गत दिया गया है।
नेक्स्ट है, हिजड़े के साथ शादी को माना जाता है। तो अभी हमने ऊपर भी देखा था कि हिजड़े के साथ अगर कोई शादी की जाती है तो वहाँ पे वह जो विवाह होगा वह शून्य होगा। लेकिन अगर एक पक्षकार हिजड़ा है और दूसरा पक्षकार जो है स्त्री या पुरुष है तो ऐसा जो विवाह होगा वह शून्यकरणी होगा। क्योंकि हिजड़े के साथ शादी इसलिए अवैध मानी जाती है क्योंकि विवाह के लिए जो है दो लिंगी होना आवश्यक है, अर्थात एक जो है पुरुष हो और दूसरा स्त्री हो, तो अभी उसे हिंदू विवाह अधिनियम के अंतर्गत जो है वह जो विवाह है वह वैध होगा, मान्य होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी शादी शून्य नहीं है? तो इसमें पहला है कि विवाह के समय किसी एक पक्षकार के पति या पत्नी जीवित थे तो ऐसा जो विवाह होगा वह धारा पाँच के अंतर्गत शून्य होगा। दूसरा है कि पक्षकारों के मध्य सपिंड रिश्ता था तो वह भी शून्य होगा। और वर्जित रिश्तेदारी अर्थात प्रतिषिद्ध नातेदारी के अंतर्गत कोई विवाह होता है तो वह भी शून्य है। लेकिन एक पक्षकार का खराब चरित्र होना यह जो है किसी विवाह को शून्य नहीं घोषित करता है। तो दोस्तों, इस प्रकार से इस वीडियो में हमने हिंदू विवाह अधिनियम के जो बचे हुए MCQs थे उसको सॉल्व किया है और इस प्रकार से यह जो अधिनियम है इससे संबंधित जो भी प्रश्न बनाए जा सकते थे उसको हमने कवर कर लिया है। और अब इसमें हम हिंदू विवाह अधिनियम पे अगर कोई हमारा नेक्स्ट वीडियो आएगा तो उस पर जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए हैं अलग अलग स्टेट्स में, तो उस पर हम जो है MCQs को सॉल्व करेंगे। और यह जो है हिंदू विवाह अधिनियम समाप्त हुआ और जल्दी ही अब जो नेक्स्ट एक्ट हैं जैसे एडॉप्शन है, मेंटेनेंस का है या सक्सेशन का है, तो उस पर जो है संबंधित MCQs को हम सॉल्व करेंगे। और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि और भी जो वीडियो हम अपलोड करें तो उसकी सूचना आपको मिल सके। धन्यवाद।